हेलो, कैसे हैं? आज फिर मैं आप लोग के साथ student elite पे राष्ट्रपति के भाग तीन लेकर के जो भी बनने थे प्रश्न, आज इस राष्ट्रपति के सीरीज में आपका अंतिम पार्ट होंगे और इससे बनने वाले सभी प्रश्न पर मैं आज डिस्कस करूंगा। तो चलिए आज पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। पहला प्रश्न है आपका, है ना, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो मैंने बताया था कि राष्ट्रपति बनने के लिए या है ना राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए उम्र 35 वर्ष पूरी होनी चाहिए, है ना। तो option number D, option number D आपका सही आंसर, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न आपका, अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित होने के पत्र बनने के लिए किसी व्यक्ति की आयु पूर्ण होनी चाहिए, है ना। वही क्वेश्चन फिर से रिपीट है, है ना। तो 35 वर्ष की, है ना, 35 वर्ष की, 35 वर्ष की आयु पूर्ण होनी चाहिए, है ना। चलिए अगले, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, है ना। अगला प्रश्न है आपका कि एक व्यक्ति राष्ट्रपति पद के लिए अधिकतम कितनी बार निर्वाचित हो सकते हैं, है ना। तो है ना, इसकी कोई सीमा नहीं है, इसकी कोई सीमा नहीं है। मैंने बताया होगा अनुच्छेद, अनुच्छेद संतावन में भारतीय संविधान में यह चर्चा किया गया है कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति चाहे वह, है ना, जितना भी बार चाहे, है ना, जितना भी बार चाहे वह राष्ट्रपति, है ना, निर्वाचित हो सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? तो मैंने, है ना, उस समय बताया होगा जब राष्ट्रपति का पहला पार्ट मैंने लाया तो राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है, है ना, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम के द्वारा होता है, है ना। आम, आम, अनुपातिक प्रतिनिधित्व और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा राष्ट्रपति की चुनाव की जाती है। तो आप देखिए प्रत्यक्ष रूप से, है ना, ये आपका गलत है, है ना। फिर है आपका, है ना, प्रत्यक्ष रूप से मनोनयन के द्वारा, है ना, कोई स्पष्ट प्रधान, है ना, प्रावधान नहीं है। तो मैं ये बता दूं कि ये जब भी होता है, है ना, तो आपका अप्रत्यक्ष, सॉरी, है ना, अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष तौर पे होते हैं। क्यों होते हैं अप्रत्यक्ष तौर पे? अप्रत्यक्ष तौर पे इसलिए होते हैं क्योंकि राष्ट्रपति के चुनाव में जो भी भाग लेते हैं, है ना, दोनों सदन, भारत के सांसद के सदस्य, सदस्य जो कि लोगों के द्वारा चुना जाता है और राज्यों के विधान, विधानसभा के सदस्यों के द्वारा चुना जाता है, वोटिंग किया जाता है, जो कि, है ना, जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधि होते हैं। तो आप कह सकते हैं कि आप प्रत्यक्ष रूप से राष्ट्रपति का चुनाव होता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? है ना, मैंने अभी चर्चा किया है ना, ट्रांसफरेबल, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम के द्वारा किया जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधी विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? देखिए मैंने बताया होगा कि जब राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव में, है ना, या तो राष्ट्रपति का चुनाव हो या तो उपराष्ट्रपति के चुनाव में यदि कोई विवाद उत्पन्न होती है तो भारतीय संविधान के, है ना, अनुच्छेद 71 यानी 71, अनुच्छेद 71 में भारतीय संविधान के अनुच्छेद, अनुच्छेद इकहत्तर, 71 के अनुसार, 1 के अनुसार, है ना, 71 के अनुसार यह कहा गया है कि विवाद, है ना, विवाद जो है, है ना, विवाद राष्ट्रपति, राष्ट्र, राष्ट्रपति या, है ना, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति, उप, उप राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, है ना, उपराष्ट्रपति के चुनाव के संबंध में, है ना, के चुनाव के संबंध में, है ना, चुनाव के संबंध, संबंध में यदि विवाद उत्पन्न हो, है ना, विवाद, विवाद उत्पन्न हो, विवाद उत्पन्न, है ना, विवाद, है ना, उत, उत्पन्न, उत्पन्न हो, है ना, तो बताया जाए कि इसके लिए हम क्या करेंगे, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। कहाँ जा सकते हैं? सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, है ना, सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय जा सकते हैं। चलिए उच्चतम न्यायालय आपका option number D, option number D आपका सही आंसर है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों की कम से कम कितनी संख्या होनी चाहिए? तो मैं बता दूं कि राष्ट्रपति, है ना, राष्ट्रपति के चुनाव में, है ना, अनुमोदकों एवं प्रस्तावकों की जो संख्या होती है, अनुमोदक और प्रस्तावक कहने का मतलब है कि राष्ट्रपति में जो भी व्यक्ति, है ना, राष्ट्रपति के चुनाव में जो भी व्यक्ति, है ना, पर्चा दाखिल करते हैं, उस व्यक्ति को कम से कम पचास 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 लोकसभा राज्यसभा के व्यक्ति से उन्हें जान पहचान होनी चाहिए, जान पहचान होनी चाहिए। यानी कहने का मतलब है कि है ना, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों की जो कम से कम जो संख्या रखी गई है, ये आपका 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदक रखे गए हैं। यदि मैं इसके इतिहास पे मैं यदि बात करूं तो बताया जाता है कि है ना उन्नीस सौ, है ना, बताया जाए कि उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ, है ना, उन्नीस सौ बावन में प्रस्तावक और, है ना, प्रस्तावक, प्रस्तावक और, और अनुमोदक, अनुमोदक, अनुमोदक आपका, है ना, एक एक था, है ना, एक एक, यानी एक प्रस्तावक और एक अनुमोदक थे, है ना। तो एक एक था तो कोई भी, कोई भी आता था आदमी, है ना, कोई भी एक आदमी से जो जान पहचान हो, बहुत सारे पर्चा भराने लगे राष्ट्रपति के लिए, है ना। तो 1977 में एक प्रावधान किया गया, 1977 में कि 1977 में प्रावधान किया गया कि अनुम, है ना, प्रस्तावक और, प्रस्तावक और अनुमोदक की जो संख्या होगी, है ना, दस दस होगी। कितना होगा? दस दस होगी, है ना। और बता दें कि फिर इसमें परिवर्तन किया गया जब उन्नीस सौ संतानवे की बात कही जाए, उन्नीस सौ संतानवे से आज तक, है ना, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ संतानवे से लेकर आज तक, है ना, वर्तमान समय तक पचास पचास, पचास प्रस्तावक और पचास अनुमोदक की, है ना, संख्या निश्चित की गई है, है ना। तो आशा करते हैं कि आप इस चीज को समझे होंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, है ना। अगला प्रश्न आपका होगा, मच्छर, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका, है ना, आठवां नंबर प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी बात अयोग्यता मानी जाएगी। कहने का मतलब है कि अनुच्छेद अंठावन, मैंने बताया होगा कि अनुच्छेद अंठावन भारतीय संविधान का यह कहता है कि राष्ट्रपति बनने के लिए कौन-कौन सी योग्यता होनी चाहिए। तो आप स्टेटमेंट पढ़ के बता सकते हैं। मैंने आपको बताया होगा कि वह व्यक्ति 35 वर्ष का उम्र पूरा कर लिया हो, लोकसभा या राज्यसभा के, है ना, सदस्य बनने की अर्हता रखती हो, है ना, और वह वह पागल दिवालिया ना हो, है ना, उस पे दो साल से अधिक का मुकदमा नहीं हुआ हो, है ना, इस तरह के बहुत सारी ऐसी, है ना, प्रावधानें की गई है राष्ट्रपति चुनाव में लड़ने के व्यक्ति के लिए। तो आप पढ़िए कि भारत का नागरिक हो, पहला ये भी सही है आपका, है ना, ये आपका पहला ऑप्शन सही है कि भारत का नागरिक होना जरूरी है, है ना। ऐसा थोड़े कि विदेशी या विदेशी आकर के भारत में राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सके, ऐसा तो नहीं होता है। दूसरा है पैंतीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, ये भी आपका सही है। दूसरा है लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए अर्हित हो, ये भी आपका सही है। तो आपका, है ना, आपका option number D, option number D जो है कोई लाभ का पद ग्रहण किए हो, कहने का मतलब यदि कोई पोस्ट पे हो, आईएएस हो, आईपीएस हो, आईएफएस हो या तो और कोई पोस्ट पर हो, तो वैसे व्यक्ति, है ना, वैसे व्यक्ति राष्ट्रपति के पद, पद के लिए पत्र, है ना, नामांकन पत्र नहीं दाखिल कर सकते हैं। और यदि करते भी हैं तो उस लाभ के पद को रिजाइन करना होता है। तो option number, option number D आपका correct answer, option number D आपका करेक्ट आंसर। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है, है ना। मैंने पहले ही बताया हूं कि, है ना, राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा, एकल हस्तांतरीय मत पद्धति द्वारा, अनुपातिक मत प्रणाली द्वारा, खुले बैलेट, है ना, प्रणाली। देखिए ये आपका गलत है। कहने का मतलब है कि राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वो खुले नहीं होता, बंद होता, बंद बैलेट होता है। आप कह नहीं सकते हैं, आप यदि कोई राज्यसभा के सदस्य या लोकसभा के सदस्य या राज्य के विधानसभा के सदस्य यदि मान लिया कि कोई किसी उम्मीदवार को यदि वोटिंग करते हैं तो वह बता नहीं सकते हैं कि आप किस उम्मीदवार को वोटिंग किए हैं, इसलिए बोला जाता है खुला बैलेट प्रणाली द्वारा नहीं किया जाता। दूसरी हम आते हैं, बात करते हैं अनुमा अनुपातिक है ना मत प्रणाली के द्वारा, ये भी नहीं होता। देखिए अनुपातिक मत प्रणाली के द्वारा कहने का मतलब है अनुपातिक मत प्रणाली जो होता है चुनाव से वोटिंग नहीं किया जाता है। अनुपातिक प्रणाली के द्वारा है ना राष्ट्रपति के मत की गणना की जाती है, मत की गणना की जाती है और उस मत में जिसे जिस व्यक्ति को 50 परसेंट और प्लस वन मत जिसको प्राप्त किया है ना, जो व्यक्ति प्राप्त करते हैं वो उसी व्यक्ति को विजेता घोषित किए जाते हैं राष्ट्रपति चुनाव में। तो मैं बता दूं कि अनुपातिक है ना, अनुपातिक प्रणाली जो है, अनुपातिक मत प्रणाली जो है आपका है ना मतों की गणना से संबंधित है, मतों की गणना से संबंधित है। देखिए प्रत्यक्ष चुनाव तो होंगे नहीं, क्योंकि प्रत्यक्ष चुनाव कहने का मतलब है है ना वैसा चुनाव जो प्रतिनिधि को है ना, जनता के सीधे तौर पर जनता के द्वारा चुना जाता है। मैंने बताया होगा कि राष्ट्रपति का जब चुनाव होता है तो सिंगल वोट ट्रांसफरेबल, है ना, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम के द्वारा होता है, यानी है ना एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के द्वारा होता है। जैसे मैंने बताया होगा कि मान लिया जाए कि चार व्यक्ति चुनाव में खड़े हैं, एक है ए, बी, सी और डी, है ना, ए बी सी डी व्यक्ति खड़े हैं, चार व्यक्ति चुनाव में, है ना, नामांकन पत्र पर्चा को भरे हैं राष्ट्रपति पद के लिए। और यदि कोई व्यक्ति हम क्या करते हैं, वोटिंग करते हैं, है ना, वोटिंग यदि करते हैं तो उसमें चॉइस भरना होता है। क्या भरना होता है? चॉइस भरना होता है कि आप फर्स्ट चॉइस, यदि फर्स्ट चॉइस को आप बी, है ना, ए को आप सेकंड चॉइस दिए, बी को फर्स्ट चॉइस दिए, इन्हें है ना तीसरा चॉइस, इसका चौथा चॉइस, है ना। उसी प्रकार से कोई व्यक्ति है ना इस इन्हें पहला दिया, इन्हें दूसरा दिया, इन्हें चौथा दिया और इन्हें चौथा दिया और इन्हें तीसरा दिया। अगले व्यक्ति मान लिया जाए इन्हें पह, इन्हें दूसरा दिया, इन्हें पहला दिया, इन्हें चौथा, इन्हें तीसरा। तो कहने का मतलब इस तरह से दिया जाता है। और जैसे जैसे देखा जाता है कि मान लिया चार व्यक्ति है, चार व्यक्ति चुनाव में, तो ये जो फर्स्ट चॉइस, फर्स्ट चॉइस जिस व्यक्ति को सबसे ज्यादा होंगे, है ना, वो पहले नंबर पे होंगे। इसके बाद देखा जाएगा कि फर्स्ट चॉइस दूसरे नंबर में किनका है, तो उनका जो मत होगा इन तीन में, मान लिया एक तो खत्म हो गया, एक मान लिया कम आया तो उसका क्या होगा, है ना, उनकी मत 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 गणना जो होगी समाप्त हो जाएगी। और जो उनसे जो प्राप्त करेंगे वोट, वो इन तीनों में क्या हो जाएंगे, डिवाइड हो जाएंगे। फिर उसी प्रकार इसका वोट ही यदि खत्म हो जाते हैं तो इसका वोट ये दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, बट जाएंगे। फिर यदि है इसका तो ये भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, फिर अगले में हो जाएगा। कहने का मतलब है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम, है ना, की प्रक्रिया के द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका, ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। राष्ट्रपति पद का चुनाव संचालित किया जाता है, तो बता दें कि भारत में कोई भी चुनाव हो, है ना, निर्वाचन आयोग के द्वारा ही संचालित किए जाते हैं, इलेक्शन कमीशन के द्वारा ही संचालित किए जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया किस देश के संविधान से लिया गया है? तो मैं बता दूं कि भारत में जो है ना महाभियोग की जो प्रक्रिया है, है ना, वे अमेरिका से लिया गया है। कहां से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है, है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। भारतीय राष्ट्रपति को किस परिस्थिति में अपने पद से त्याग पत्र देना पड़ता है, है ना। तो बहुत बार मैंने चर्चा किया, महाभियोग लगने के बाद, महाभियोग यदि उन पे लग जाता है, महाभियोग इंपीचमेंट यदि साबित हो जाती है दोनों सदनों के द्वारा दो बटा तीन बहुमत से, तो राष्ट्रपति का पद खाली करना पड़ता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं।
अगला प्रश्न है कि संविधान के अनुच्छेद 124 के अंतर्गत राष्ट्रपति निम्नलिखित में से क्या कर सकते हैं? देखिए अनुच्छेद 124 में हमने बताया कि सर्वोच्च न्यायालय, है ना, सुप्रीम कोर्ट की चर्चा की गई है और सुप्रीम कोर्ट के चर्चा में, है ना, अनुच्छेद 124 के एक सब क्लाउज नंबर एक में कहा गया है कि राष्ट्रपति के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के, है ना, सर्वोच्च न्यायालय के, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति की जाएगी, है ना। तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाएगी। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है, किसी मृत्युदंड पाए अपराधी को क्षमादान करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसको प्राप्त है? तो कल मैंने चर्चा किया था कि अनुच्छेद 72 के तहत, अनुच्छेद 72 के तहत, है ना, भारत के राष्ट्रपति का ये शक्ति है कि किसी अपराधी का, है ना, अपराध में, है ना, अपराध में परिवर्तन ला सकते हैं, उसके प्रकृति में परिवर्तन ला सकते हैं, उसे रोक सकते हैं, सजा कम कर सकते हैं, क्षमा कर सकते हैं, मांग, है ना, माफ कर सकते हैं। तो ये आपका क्या है, केवल और केवल, केवल और केवल राष्ट्रपति, केवल और केवल मृत्युदंड, केवल और केवल राष्ट्रपति क्या कर सकते हैं, है ना। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं कि ना, अप्रत्याशित व्ययों की पूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन भारत की आकस्मिक निधि से धन निकाल सकता? आकस्मिक निधि कहने का मतलब अनुच्छेद 246 में चर्चा किया गया है। 246 में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 246 में चर्चा किया गया है कि भारत की संचित निधि से यदि ऐसा जरूरत पड़े, देश में उस तरह की समस्या यदि आ जाए, तो सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति को ही यह अधिकार है कि आप आकस्मिक निधि से, है ना, संचित निधि से आकस्मिक निधि का आप निकाल सकते हैं। चलिए option number C, option number C, है ना, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त नहीं है? देखिए सर्वोच्च उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति, हाँ, नियुक्ति का उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के अधिकार को, है ना, हस्तागत करना, प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति, है ना, संसद के अधिवेशन आहूत करने तथा उसका सत्रावसान करना, ये भी आपका सही है, ये भी आपका सही है, है ना। और बताया जाता है कि उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के अधिकारों को, है ना, ये आपका, है ना, गलत है। और उच्चतम न्यायालय तथा न्यायालय के न्यायाधीशों उच्च न्यायालय की नियुक्ति भी करते हैं। तो option number, option number B आपका करेक्ट आंसर होंगे। ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है, स्टेटमेंट गलत है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, किन किन परिस्थितियों में राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन आहूत कर सकते हैं? तो कल मैंने बहुत ही, है, बहुत ही अच्छे से मैंने कल चर्चा किया था कि एक सदन द्वारा पारित विधेयक को दूसरे सदन द्वारा रद्द कर देना या फिर एक सदन द्वारा विधेयक को प्रस्तावित संशोधन दूसरे सदन के द्वारा, है ना, स्वीकार अस्वीकार करना, एक सदन द्वारा विधेयक की प्राप्ति के छह माह तक कोई कार्यवाही नहीं करना, ये है ना, कहने का मतलब विवाद हर एक स्टेटमेंट से यह पता चल रहा है कि कोई भी विधेयक पर राज्यसभा और लोकसभा दोनों सदनों में क्या होता है, क्या है तो विवाद, है ना, विवाद उत्पन्न हो रही है, हर एक स्टेटमेंट से लग रहा है, है ना, तो उपयुक्त सभी परिस्थितियों में हो सकता है, उपर्युक्त सभी परिस्थितियों में option number D, option number D. चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। किसी संस्तुति के आधार पर भारत का राष्ट्रपति भारत का आकस्मिक निधि धन व्यय कर सकता है, है ना। तो देखिए लोक लेखा समिति, लोकसभा या सांसद, मैं बता दूं कि ये आपका क्या हो सकता है, है ना, किसी आधार पर भारत के राष्ट्रपति भारत की आकस्मिक निधि से धन व्यय कर सकता है, तो आपका, है ना, आपका सांसद, संसद का भी ये अधिकार प्राप्त है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद, है ना, सलाह मानने के लिए बाध्य होता है। तो मैंने बताया होगा कि, है ना, अनुच्छेद, अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद चौहत्तर में बोला गया है, अनुच्छेद चौहत्तर में बोला गया है कि, है ना, राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए, है ना, सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि राष्ट्रपति निम्न में से किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकते हैं। तो मैं बता दूं कि आपका संघ सूची, क्या संघ सूची के विषय पर कर सकते हैं। अध्यादेश की यदि चर्चा किया जाए तो अनुच्छेद एक सौ तेईस, एक सौ तेईस में यह कहा गया है कि राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। राष्ट्रपति किस अनुसूची के विषयों पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है? तो मैं बता दूं कि राज्य, राज्य सूची पर, राज्य सूची पर सिर्फ और सिर्फ अध्यादेश जारी करने का अधिकार, अधिकार है ना, ये आपका एक सौ तेईस है, ये आपका एक सौ तेईस है। और इसमें बता दें कि दो सौ इकतीस, दो सौ अनुच्छेद दो सौ इकतीस में राज्यपाल को, है ना, राज्यपाल, राज्यपाल का ये अधिकार है कि राज्य के विषयों पर अध्यादेश जारी कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस परिस्थितियों में, है ना, राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकते हैं? जब केवल राज्यसभा ही सत्र में हो, है ना, जब केवल लोकसभा इस सत्र में हो, जब दोनों सत्र, है ना, है ना, जब दो, जब दोनों सत्र में हो, जब दोनों सत्र में ना हो। देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकते हैं। देखिए जब दोनों सत्र में, है ना, जब दोनों सत्र में हो, कहने का मतलब है यदि लोकसभा और राज्यसभा यदि दोनों सत्र में हो तो राष्ट्रपति अध्यादेश जारी नहीं कर सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है, जब कोई, है ना, जब कोई विधेयक संसद द्वारा पारित हो जाता है तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह उसे, है ना, देखिए संशोधित कर सकता है, संशोधित कर सकता है, है ना, ये आपका है अस्वीकार कर सकते हैं, है ना, अस्वीकार, अस्वीकार तो खैर नहीं कर सकते, अपने पास अनिश्चित काल के लिए नहीं रख सकते हैं, ये भी आपका सही है, है ना, पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकते हैं, ये भी सही है। तो आपका ऑप्शन नंबर, है ना, ऑप्शन संसद के द्वारा पारित हो जाए तो राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह उसे, है ना, अस्वीकार, है ना, अस्वीकार कर सकता है, ये नहीं होगा, है ना, ये नहीं कहने का मतलब है ये आपका क्वेश्चन में उसे नहीं होना, होना चाहिए, है ना, कि नहीं, नहीं का स्टेटमेंट जुड़ना चाहिए, क्वेश्चन आपका, है ना, मिसप्रिंटिंग है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जब राजीव गांधी के, जब राजीव गांधी ने प्रधानमंत्री पद की शपथ ली थी तो उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो उस समय ज्ञानी जैल सिंह थे, या ज्ञानी जैल सिंह थे। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और आज का, आज के सेशन का ये अंतिम प्रश्न होंगे और राष्ट्रपति से जो भी बनने प्रश्न बनने थे मैंने आप लोगों के साथ खूब डिस्कस किया, है ना। तो चलिए अंतिम प्रश्न की ओर चलते हैं। भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन केंद्रीय श्रम मंत्री भी रहे हैं? तो मैं बता दूं कि आपके, है ना, बीबी गिरी जी, है ना, बीबी गिरी, है ना। चलिए तो इस तरह से आपका आज राष्ट्रपति का टॉपिक समाप्त हुआ और आने वाले, है ना, कल, है ना, आने वाले समय में फिर आप लोग के साथ मैं एक नए टॉपिक के साथ जुड़ूंगा और इसी तरह आप लोग, है ना, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और इस क्लास को आप निरंतर करें, निरंतर करें, जिससे आपको आने वाले प्रत्येक एग्जाम, है ना, प्रत्येक एक दिवसीय एग्जाम में बहुत ही सहूलियत होगी। धन्यवाद। आइए सर।